Hello and welcome to Desi Pataka. As always मैं हूँ आराधना आपके साथ। क्या कुछ खास देखने वाले हैं आप शुक्रवार को बिग बॉस के के अंदर? वेल, इसी बात की अपडेट हम आपको देंगे। और दोस्तों, हम आपको बता दें कि शो में अब नए ग्रुप्स बन सकते हैं, क्योंकि सिद्धार्थ और paras में अब आपस में मिसअंडरस्टैंडिंग शुरू हो गई है, क्योंकि सिद्धार्थ ने सही का साथ दिया, सिद्धार्थ ने ASIM का साथ दिया। जो कुछ भी थर्सडे के एपिसोड में बिग बॉस के घर के अंदर हुआ उसमें paras बहुत ज्यादा गलत थे। उन्होंने ASIM के ऊपर टारगेट किया, उसके पैसों को, उसकी औकात को उसको दिखाने की कोशिश की, जो घर में किसी को भी अच्छा नहीं लग रहा था। इनफैक्ट paras की सबसे अच्छी दोस्त मसला यानी कि माहिरा को भी अच्छा नहीं लग रहा था। तो वहीं शहनाज ने भी कहा कि paras तुझे ASIM से माफी मांग लेनी चाहिए, लेकिन paras ने माफी नहीं मांगी और सिद्धार्थ ने भी ASIM का ही साथ देते हुए paras को jail के लिए नॉमिनेट कर दिया। कल घर में सभी सदस्य यानी कि शुक्रवार को सभी सदस्य आपको नजर आएंगे paras का नाम लेते हुए। paras को jail भेजा जाएगा, क्योंकि paras अब अपना गेम पलटता जा रहा है। paras काफी ज्यादा बदतमीज होता जा रहा है। ASIM ने आज जो कुछ भी बोला paras से, वो एक एक शब्द सही बोला। ASIM ने औरतों की डिग्निटी के लिए paras से बोला, ये बोला कि तू हर किसी की फिगर पे कमेंट करता है, तू हर किसी को इशारे करता है। एक्चुअली paras ने लिमिट क्रॉस कर रखी है। paras रोज घर वालों में, चाहे वो शेफाली हो, शेफाली के करेक्टर पर उन्होंने उंगली उठाई, उन्होंने शेफाली का नाम ASIM के साथ जोड़ा। आप शेफाली को शुरू में अपनी भाभी कहते थे, क्या कोई भी अपनी भाभी, भाभी माँ समान होती है, क्या कोई भी अपनी भाभी के लिए ऐसे शब्द यूज करेगा? आप ASIM के साथ उसका नाम जोड़ रहे थे, आप हिमांशी की फिगर पे कमेंट करते हो, आप हर लड़की के लिए कुछ ना कुछ बोलते रहते हो और आज ASIM ने आपको आईना दिखा दिया घर वालों के सामने। ASIM ने जो कुछ भी बोला बिल्कुल सही बोला और शायद सलमान खान वीकेंड का वार में क्लास लेते हुए नजर आएंगे paras की, उसको अच्छे से सुना नजर आएंगे, क्योंकि आप बिग बॉस के घर के अंदर किसी को भी ऐसे पैसों के लिए नहीं बोल सकते हैं। और वहीं दोस्तों, बिग बॉस के घर में अब एक और बवाल होने वाला है। बिग बॉस के घर में होने वाली है शहनाज और सिद्धार्थ के बीच में भी मिसअंडरस्टैंडिंग, और इसकी वजह से घर के डायनामिक्स बदल सकते हैं। कौन-कौन से ग्रुप बन सकते हैं ये भी हम आपको बताएंगे बहुत जल्द हमारे दूसरे वीडियो में। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है कि सिद्धार्थ ने जो फैसला लिया paras को jail भेजने का, वो सही था या गलत था? आपके अकॉर्डिंग paras आज गलत था या सही था? कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ हमारे इस वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो BIGG BOSS सीजन 13 की हर एक अपडेट जानने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना प्लीज do not forget.